Hello friends, welcome back to Aar Fragrances YouTube channel. और आज हम शुरू करने वाले हैं अनबॉक्सिंग Paco Rabanne की 1 Million Elixir perfume की। तो दोस्तों ये 1 Million Elixir है। एलिक्सिर आप समझ ही रही है, एक न्यू लॉन्च है, मतलब अभी ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है इस fragrance को आए हुए। और दोस्तों आप देख सकते हैं ये पफा में अवेलेबल है, मतलब पफा इसका कंसंट्रेशन है E D T, E D P, E D P से ऊपर आता है पफा कंसंट्रेशन, जिसमें ऑयल कंसंट्रेशन ज़्यादा होता है और ऑयल कंसंट्रेशन ज़्यादा होने की वजह से आपको ये perfume की longevity ज़्यादा मिलती है। तो ये पफा कंसंट्रेशन में Paco Rabanne 1 Million Elixir Parfum Intense। और दोस्तों आज जिस वेरिएंट की हम अनबॉक्सिंग कर रहे हैं ये 200 एम एल की वेरिएंट की अनबॉक्सिंग कर रहे हैं। आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा आई कैचिंग बॉक्स लग रहा है। Paco Rabanne के 1 Million के जो भी बॉक्सेस आते हैं वो काफ़ी ज़्यादा आई कैचिंग ही लगते हैं मोस्टली, और उसी तरह ये भी काफ़ी ज़्यादा आई कैचिंग लग रहा है। पीछे आप एक क्यू आर कोड देख सकते हैं जो कि Paco Rabanne की तरफ से दिया गया है, scan to discover the universe. आप इसको स्कैन करेंगे तो आप काफ़ी चीज़ें इसमें देख सकते हैं, Paco Rabanne की वेबसाइट खुल जाएगी। और दोस्तों Paco Rabanne एक made in France brand है, आप देख सकते हैं लिखा हुआ है। और यहाँ पर यह भी लिखा है वेरी लॉन्ग लास्टिंग, और काफ़ी कुछ यहाँ पर लिखा गया है। और नीचे देख लेते हैं, अब नीचे आप देख सकते हैं काफ़ी सारी डिटेल्स दी गई हैं। यहाँ पर आप एक क्यू आर कोड देख सकते हैं, एक बार कोड, और यहाँ पर एक छोटा से एक बैच कोड भी देख सकते हैं जो है 31691। तो दोस्तों ये एनग्रेव्ड है, गुदा हुआ है, तो इसमें लिखा हुआ है। बाकी क्लियरली और बैच कोड आपको दिखाएंगे सेलोफेन उतारने के बाद। तो आज इसको अनबॉक्स करके देखेंगे कैसी है fragrance, juice quality, build quality और स्प्रेयर क्वालिटी मैं आपको दिखा देता हूँ। इसकी जो 100 एम एल की हमने पहले अनबॉक्सिंग की थी, ये बॉटल हमारी ख़त्म हो गई है, तो आज हम 200 एम एल की अनबॉक्सिंग कर रहे हैं और कस्टमर्स के लिए इससे डिकेंट बनाएंगे। तो इसको रखते हैं साइड में। और दोस्तों बॉटल बाहर निकालने से पहले अब आप इजीली इसका बैच कोड देख सकते हैं यहाँ पर 31631। तो ये इसका बैच कोड है। अब बॉटल को बाहर निकाल लेते हैं, बॉटल कैसी है देख लेते हैं। और दोस्तों बॉटल बहुत ही ज़्यादा आई कैचिंग है, काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लग रही है। 1 Million Elixir की 100 एम एल की हमारी पुरानी बॉटल आप देख सकते हैं, ये 200 एम एल, काफ़ी बड़ा साइज और काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है देखने पर। और आप देख सकते हैं ये जो साइन है ना इसका, ये काफ़ी ज़्यादा आई कैचिंग लग रहा है। सामने से दोस्तों ये मेटलिक प्लेट है पूरी, ये पूरी ग्लास बॉटल है पीछे। और आप इसका बैच कोड यहाँ पर देख सकते हैं इजीली 31631, जो बैच कोड हमने बॉक्स पर देखा था, आप देख सकते हैं दोनों वेरीफाई हो रहे हैं। और बैच कोड नीचे मेंशन नहीं है, यहाँ पर मेंशन है। और नीचे भी आप देख सकते हैं थोड़ी बहुत डिटेल्स यहाँ पर भी दी गई है, Parfum Intense natural spray made in France, और काफ़ी सारी डिटेल्स यहाँ पर सामने की तरफ भी दी गई है। तो काफ़ी ज़्यादा आई कैचिंग बॉटल लग रही है। और दोस्तों ग्लास की हैवी बॉटल है, ये पूरा ग्लास पोर्शन है, बस थोड़ा सा सामने की तरफ से एक मेटलिक प्लेट लगी हुई है। स्प्रेयर क्वालिटी आपको पता ही है, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, अगर आपको नहीं पता तो। स्प्रेयर क्वालिटी मुझे इनकी काफ़ी ख़राब लगती है और इनमें से काफ़ी एक नॉइज़ भी आती है अजीब सी, मैं आपको दिखा देता हूँ।
ये शूट करते हैं और इसमें से आवाज़ आती है। और दोस्तों साथ ही साथ में अब मैं आपको पहले बता देता हूँ, स्प्रेयर क्वालिटी मुझे बिल्कुल अच्छी नहीं लगती है, बहुत बेकार इनकी स्प्रेयर क्वालिटी लगती है 1 Million की जो भी आती है। काफ़ी हार्ड भी होते हैं इनके स्प्रेयर और थोड़ा सा नॉइज़ भी आते हैं इनको जब प्रेस करते हैं तो। और दोस्तों जूस क्वालिटी ठीक ठाक निकलती है, मतलब क्वांटिटी की बात कर रहे हैं अभी हम, तो ठीक ठाक निकलती है, ना ज़्यादा निकलती है ना कम निकलती है। तो 6 स्प्रे इसके इनफ है अगर आप इस fragrance को वियर कर रहे हैं तो। और दोस्तों साथ ही साथ मैं इसकी fragrance को लगातार फील कर रहा हूँ और मतलब 2 स्प्रे में ही इसने पूरा रूम फिल कर दिया है। काफ़ी ज़्यादा प्रोमिनेंट स्ट्रॉन्ग भी लग रही है और सबसे ज़्यादा इसके अंदर मैं स्वीट नोट्स को सबसे ज़्यादा फील कर पा रहा हूँ। साथ ही साथ इसमें जो सबसे ज़्यादा प्रोमिनेंट नोट है वो है vanilla की, तो vanilla की नोट सबसे ज़्यादा प्रोमिनेंट फील कर पा रहा हूँ। साथ ही साथ tonka bean जैसी नोट्स को भी फील कर पा रहा हूँ, रोज़ की नोट को, cedar की नोट्स को, patchouli और थोड़ा सा ग्रीन apple भी। तो ग्रीन apple भी इतना ज़्यादा प्रोमिनेंट नहीं है कि आप उसे फील कर पाएंगे, वो बहुत ही रेयरली आपको पता लगेगा वो जब थोड़ा सा सेटल होगा। और दोस्तों काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग fragrance, एक क्लबिंग fragrance लग रही है मुझे, J P G ultra male की तरह, मर्सिडीज़ बेंज क्लब ब्लैक, और मतलब पार्टी वियर सेंट लग रहा है एक, जो आप अपनी पार्टीज क्लब्स में बिल्कुल वियर कर सकते हो। और दोस्तों बहुत ही अच्छी fragrance है, मतलब एक vanilla बेस्ड fragrance इसको कहेंगे हम, क्योंकि vanilla सबसे ज़्यादा यूज़ किया गया है इसमें, vanilla बेस्ड fragrance है ये। जैसे कि आपको लास्ट टाइम अनबॉक्सिंग करी थी एक Valentino Born in Roma Intense की, तो उसी जॉनर की थोड़ी fragrance लग रही है मुझे, उस fragrance की याद दिला रही है। वो भी एक vanilla बेस्ड fragrance है, एक पार्टी वियर क्लबिंग fragrance है Valentino Born in Roma Intense, उसी की तरह ये थोड़ी थोड़ी मुझे याद दिला रहा है vanilla की वजह से। vanilla और tonka bean का काफ़ी अच्छे से यूज़ किया गया है इसके अंदर। और दोस्तों बात कर लेते हैं अब इसकी परफॉर्मेंस की, इसका projection sillage कैसा है। दोस्तों काफ़ी ज़्यादा हैवी projection sillage इसके, एक मतलब सर्टिफाइड लॉन्ग लास्टिंग perfume है। इसे बीस्ट मोड तो नहीं कहूँगा, बट लॉन्ग लास्टिंग ये ज़रूर है, मतलब एक टोटली वर्दी fragrance है अगर आपने इस fragrance को ट्राई नहीं किया है। 3 से 4 घंटों का हैवी projection sillage easily देगी ये fragrance आपको। जहां भी आप जाएंगे काफ़ी लोग आपको नोटिस करने वाले हैं और सभी आपको कॉम्प्लीमेंट्स देने वाले हैं, और आप काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव भी बने रहेंगे उस पार्टी में, क्लब में, या आप कहीं भी किसी कैजुअल इवेंट में भी जा रहे हैं तो बिल्कुल वियर कर सकते हैं। और दोस्तों बात कर लेते हैं Longevity की, तो 7 से 8 घंटे ईजीली ये लास्ट भी करेगा आपकी स्किन पर भी और आपके कपड़ों पर भी। तो Longevity भी आपको अच्छी कमाल की मिल रही है 7 से 8 घंटे की। वहीं projection sillage 3 से 4 घंटे का हैवी projection sillage एक अच्छा लॉन्ग लास्टिंग बीस्ट मोड perfume की कैटेगरी में आता है। तो काफ़ी अच्छा projection sillage और काफ़ी अच्छी Longevity आपको इजीली मिल रही है इस fragrance के अंदर।
और बात कर लेते हैं दोस्तों वेदर की, तो आप इसे फॉल एंड विंटर में ही यूज़ कर सकते हैं, जहां आपको पता लग जाए vanilla बेस्ड कोई fragrance है और tonka bean भी साथ में है, patchouli, ये सभी notes winter fragrance notes हैं। तो इसका जो अप्रोप्रिएट वेदर रहने वाला है वो रहने वाला है फॉल का और विंटर का। तो कम सर्दियों में और सर्दियों में, गर्मियों में आप इसको बिल्कुल ना लगाएं, थोड़ी सी ऑफेंसिव और ओवर पावरिंग लगेगी आपके ऊपर। और डे टाइम में मतलब सनलाइट में तो और भी ज़्यादा ऑफेंसिव लगेगी। अगर आपका ज़्यादा मन है लगाने का, गर्मियों में आपको पसंद है vanilla based fragrance, तो आप इंडोर जैसी सिचुएशन में इस fragrance को वियर कर सकते हैं। अगर आप एसी वगैरह का यूज़ करते हैं, एसी आपका ऑन है तो आप लगा सकते हैं। कोल्ड वेदर में ज़्यादा सूटेबल रहती है ऐसी फ्रेगरेंसेज जो vanilla और tonka bean based रहती है। तो काफ़ी अच्छी fragrance है, काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लीमेंट गेटर, काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग, हैवी projection से आज सभी चीज़ आपको इसमें मिल रही है, तो और काफ़ी अच्छी fragrance भी है। बात करें इसके बजट की, तो इसका जो 100 एम एल वेरिएंट है वो आपको मिल जाता है 7000 के आसपास। और बात करें 200 एम एल की, तो ये आपको पड़ेगा तकरीबन दस ग्यारह हज़ार के अराउंड, दस हज़ार के आसपास 200 एम एल वेरिएंट। तो काफ़ी अच्छी fragrance है और इसका decant 10 M L decant भी हमारे पास अवेलेबल है। सबसे पहले आप डिकेंट ट्राई कर सकते हैं अगर आपने इस fragrance को ट्राई नहीं किया तो। काफ़ी अच्छी fragrance है, 1 Million Elixir इनकी एक अच्छी fragrance साबित हुई है और काफ़ी लोगों को पसंद भी आ रही है। इसके फीडबैक्स काफ़ी पॉजिटिव और अच्छे मिले हमें भी। तो दोस्तों बिल्कुल ट्राई कीजिए, एक वर्दी fragrance है Paco Rabanne 1 Million Elixir.